Hello everyone, welcome you all. आज मैं आपको जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे Modi सरकार 3.0 And Adani Stocks की। एग्जिट पोल्स के नतीजे आपके सामने हैं ऑलरेडी एंड, uh, आपने उसका इम्पैक्ट आज की डेट में मार्केट में देखा होगा। ज़रा सोचिए, एग्जिट पोल्स के नतीजे मार्केट में उसका impact and you can see what will happen जब ये एग्जिट पोल के नतीजे एग्जैक्टली आपको नंबर्स देखने को मिलेंगे। इसका इम्पैक्ट क्या ज़बरदस्त हो सकता है। कुछ छुपे स्टॉक्स के बारे में जिक्र करेंगे, डिस्कस करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन अदानी, अदानी और अंबानी, ये दो नाम जो है एंटी गवर्नमेंट की जो भी पार्टीज रही, मैं कहूँगा जो अपोजिशन पार्टीज जिनको कहूँगा मैं, वो रही थी, वो इन दो नामों का यूज़ कर रही थी। लेकिन ज़रा देखेंगे, एक अदानी स्टॉक को समझने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। प्राइस एक्शन की सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है लर्निंग पर्सपेक्टिव से। प्राइस एक्शन सीरीज में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपके लिए हमने कवर किए हैं, that is like two point system, M and W reversals और निफ्टी की वीकली ऑप्शंस, बहुत इंपॉर्टेंट ये पार्ट। जिस तरीके से आपने देखा होगा वीकली ऑप्शंस में, देखिए पॉजिटिविटी नेगेटिविटी आपको दोनों साइड देखने को मिलेगी। कभी लॉसेज होंगे but over the period of time, जो over the period of time जो लॉसेज हैं वो कम होने चाहिए आपके गेन्स के कंपैरिजन में, जिससे आपको ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी देखने को मिलेगी। इसी कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए ये ऑप्शन सीरीज आपके सामने रखी हुई है। और आज जिस स्टॉक के हम जिक्र करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं, वो है अदानी ग्रुप का एसीसी। ये अदानी ग्रुप का स्टॉक हो चुका है। एसीसी और अंबुजा ये अब अदानी ग्रुप के स्टॉक्स हैं। अगर आप इस स्टॉक को देखोगे तो मार्केट कैपिटलाइजेशन 50,000 करोड़ का और 2700 के आसपास का प्राइस। ये स्टॉक क्यों आज चर्चा का विषय बना? डेट फ्री स्टॉक है, प्रॉफिट रेवेन्यू ग्रोथ जबरदस्त है। और अदानी ग्रुप की कंपनीज को अगर देखोगे तो आधे वाले टाइम पे बहुत सारे कंस्ट्रक्शन के और ज़्यादा प्रोजेक्ट्स मिल सकते हैं अगर Modi सरकार 3.0 यहाँ पे रही तो। जैसा कि अपोजिशन पार्टीज एज यूजुअल कहती आई है, तो फ़ायदा तो अदानी जी को अगर होता है तो भाई ये इसका खुद का सीमेंट है एसीसी, तो इसको भी फ़ायदा होने के बढ़िया चांसेस। लेकिन हम आपके सामने जब कोई भी स्टॉक रखते हैं, उसके बारे में डिस्कशन करते हैं, तो उसका एक कारण होता है। इस स्टॉक में हमें जो देखने को मिला वो एक बहुत ही बेहतरीन रैली के बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमें देखने को मिली। ऑल टाइम हाई के पास ये स्टॉक क्या कर रहा है, ऑल टाइम हाई के पास गया देखिए, और उसके बाद ये ऑल टाइम हाई के नियर कंसोलिडेशन करेक्शन दे रहा है, जिससे कि एक ब्रेकआउट की पॉसिबिलिटी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। ये देखिए एंड अगर आप इसको तसल्ली देख से देखोगे तो एम सिक्सटी करेक्शन का फॉर्मेशन हमें देखने को मिल रहा है। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा एम सिक्सटी करेक्शन क्या, अगर आप यहाँ पे देखो एम सिक्सटी करेक्शन एक बड़ी पॉजिटिविटी, एक बड़ी रैली की उम्मीद। एम सिक्सटी करेक्शन के बारे में अगर आपको अभी तक नहीं पता है तो मैं आपको यही कहूँगा प्राइस एक्शन सीरीज में दाग की जाके देखिए M sixty machine gun correction क्या है। ढेर सारे एग्जाम्पल्स हमने एम सिक्सटी करेक्शन के आपने के सामने रखे हुए हैं, कई बार रखे हुए हैं। एंड अब हमें ACC सीमेंट में ये एम सिक्सटी करेक्शन देखने को मिल रहा है। और ये एम सिक्सटी करेक्शन का सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, क्योंकि जून सीरीज अभी स्टार्ट हुई है और, अ, मई सीरीज यहाँ पे जो है ऑलरेडी डन है, तो यहाँ पे हमारा जो लॉस है वो डिफाइंड है, लॉस डिफाइंड है और लॉस डिफाइन के बाद जो पॉजिटिविटी है उसकी उम्मीद। अब मैं थोड़ा सा छोटे टाइम फ्रेम पे आपको लेके जाऊंगा and weekly time frame you can see what is happening. Weekly time frame पे साइकिल ऑलरेडी ये डब्ल्यू सिक्सटी को अगर आप देखोगे करेक्शन एक बढ़िया रैली इसने दिया बाईस सौ के लेवल से ट्वेंटी सेवन फिफ्टी के लेवल तक ये गया। फिर देखिए किस तरीके से एक पॉजिटिविटी यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो अब सबसे पहले रिस्क को डिफाइन करते हैं। रिस्क को डिफाइन कुछ इस तरीके से करेंगे, डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं, वहाँ पे देखते हैं सबसे पहले ये कहाँ पे अभी स्टैंड कर रहा है, उससे हमें थोड़ा सा लॉस को डिफाइन करने की पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। अब ये डेली टाइम फ्रेम है, डेली टाइम फ्रेम पे ऑलरेडी साइकिल स्टार्टेड है, बढ़िया बढ़िया वॉल्यूम्स हमें देखने को मिल रहे हैं, जब भी राइज देखने को मिला है। और यहाँ पे अगर तसल्ली से आप देखोगे तो ब्रेकआउट होता है और उसके बाद पुल बैक भी आता है और फिर ये मूवमेंट आपकी आज की डेट में देखने को मिला, जो एक, एक इम्पैक्ट ऑफ, uh, एग्जिट पोल मैं कहूँगा। इम्पैक्ट ऑफ एग्जिट पोल बहुत ही ज़बरदस्त रहा, लेकिन इम्पैक्ट ऑफ एग्जिट पोल के साथ साथ मैं ये कहूँगा कि रिजल्ट का इम्पैक्ट क्या रहेगा। ऑल्दो अगर आप देखोगे तो completely exit poll NDA government की पॉजिटिविटी एनडीए गवर्नमेंट के लिए काफ़ी पॉजिटिव है और एक स्टेबल गवर्नमेंट की तरफ इशारा कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे मार्केट में वोलेटिलिटी होती है, अप डाउन होता है और एक बहुत ही बड़ा ये मैं कहूँगा इवेंट कहेंगे इसको, रिजल्ट का इवेंट है। और रिजल्ट के पोस्ट रिजल्ट आपको इन स्टॉक्स के ऊपर जहाँ पे एक, एक बहुत ही बेहतरीन मोमेंटम के साथ चीज़ें चल रही है और M sixty correction is the correction after momentum, ये इंपॉर्टेंट पार्ट। देखिए कई बार हम स्टॉक्स को बिल्कुल अर्ली स्टेजेस में समझने की कोशिश करते हैं, but M sixty correction is when we are in momentum in high time frame and a smaller correction happen in a smaller time frame. So ये, ये एक मैं कहूँगा बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो मोमेंटम के ऊपर हम फोकस करते हैं और उनमें से ACC एक सीमेंट है। और अगर आपको इसी तरीके से किसी और स्टॉक में भी एम सिक्सटी करेक्शन देखने को मिले तो ज़रूर चर्चा का विषय बनाएं, उसको ज़रूर कमेंट के थ्रू शेयर करें और उसके बारे में हम चर्चा जरूर करेंगे एम सिक्सटी करेक्शन, और वो भी ब्रेकआउट के नियर एम सिक्सटी करेक्शन जो कि अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो उम्मीद यहाँ पे ACC से बहुत लगाई जाएगी। और अगर Modi सरकार थ्री डॉट ओ, मैं टू डॉट ओ किसको कह रहा था ट्वेंटी नाइनटीन वाली, और वन डॉट ओ कौन सी थी फोर्टीन वाली, और अब ट्वेंटी फोर वाली क्या हो गई three dot O. If now the case is if Modi सरकार 3.0 जो कि कल रिजल्ट आपके सामने है वो बनती है तो आपके सामने यहाँ पे नतीजे जो हैं वो बहुत ही बेहतरीन रहेंगे Stock Market के लिए। ऑल्दो मैं कहूँगा Stock Market ने काफ़ी पॉजिटिवली रिस्पॉन्स किया है पिछले दो टर्म्स के लिए, और ग्लोबल मार्केट जिस तरीके से कोविड में बिल्कुल एकदम क्रैश हुई थी, उसके बाद जिस तरीके से पॉजिटिविटी देखने को मिली ओवरऑल, एंड इंडिया के मार्केट तो काफ़ी पॉजिटिव मैं कहूँगा। इवन रशिया यूक्रेन वॉर हुआ, बीच में आर्मेनिया अजरबैजान वॉर हुआ, इसराइल में वाला गाज़ा वाला वॉर चल रहा है, ऐसी सिचुएशन में भी इंडियन मार्केट ने काफ़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया और उसके ऊपर एक स्टेबल गवर्नमेंट का आना जो कि सोने पे सुहागा वाली बात है। देखिए मैं बार बार आपको एक चीज़ कहता हूँ, स्टेबल गवर्नमेंट। देखिए स्टेबल गवर्नमेंट होती है तो उसका जो इम्पैक्ट होता है वो पॉलिसीज़ में वो एक पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है, और जब कोलिशन गवर्नमेंट होती है तो वहाँ पे डिसीजन मेकिंग इनडिसिसिवनेस होता है, है ना। जब इनडिसिसिवनेस है, कोई डिसीजन हम प्रॉपरली ले नहीं पाते, then definitely there will be delay in, there will be delay in, ये मैं, मैं कॉन्फिडेंस के साथ कह रहा हूँ, there will be delay in decision making, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे लोगों को कंसर्न्स, लोगों को जो आपस में मिले हुए हैं उनको सेम पॉइंट पे आना पड़ेगा, सेम पेज पे आना पड़ेगा, डिस्कशन चलेंगी। So rather than a stable government, a coalition government, वहाँ पे चीज़ें टाइम टेकिंग हो सकती है, है ना। तो वहाँ पे बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स भी हो सकते हैं, अलग-अलग, अ, पार्टीज के कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं जो कि एक स्मूथ डिसीजन मेकिंग में इम्पैक्ट दे सकते हैं, है ना। इम्पैक्ट मतलब एक इशू क्रिएट कर सकते हैं एक स्मूथ, अ, डिसीजन मेकिंग में। So that is the point कि जहाँ पे मार्केट की एक्सपेक्टेशन क्या है, we need a stable government. Market की एक्सपेक्टेशन यही रहती है, यहाँ पे कोई पॉलिटिक्स की तो बात हो नहीं रही है। And if there is a stable government then definitely market will react positively. और एग्जिट पोल के नतीजों ने सीधे सीधे बयां कर दिया कि मार्केट का रुझान क्या है, वो स्टेबल गवर्नमेंट की तरफ है। तो स्टेबल गवर्नमेंट की तरफ है तो मार्केट ने उसका इम्पैक्ट भी आपको दिया आज की डेट में। And if that same thing जो वो रहती है अगर यहाँ पे, तो कितना पॉजिटिव हो सकता है। तो उम्मीद करूंगा कि ये चीज़ें आपको समझ में जरूर आई होंगी। एसीसी सीमेंट के माध्यम से हमने एम सिक्सटी करेक्शन को समझने की कोशिश करी, Modi सरकार 3.0 के बारे में थोड़ा सा चर्चा करने की कोशिश करी, स्टेबल गवर्नमेंट के फायदे के बारे में चर्चा करने की कोशिश करी, और उम्मीद करता हूं कि आपको भी ये चीज़ें समझ में जरूर आ रही होंगी। और आपके अपना देखिए राय ओपिनियन अलग हो सकता है, हर किसी के विचार अलग होते हैं, तो वो आप कमेंट के थ्रू बता सकते हो। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you, thank you for watching the video.